हेलो जी तो आज हम बना रहे हैं प्रसाद के लिए पताशे। तो ये पताशे जो है मार्केट में मिल जाते हैं, पर आज हमने बनाए हैं घर पर बहुत ही ईजी और फटाफट से बनकर तैयार हो जाएँगे। तो चलिए देखते हैं कैसे बनाए हैं। यहाँ पर हमने एक कटोरी चीनी ली है, आधी कटोरी से कम पानी, और यहाँ पर हमने लिया है खाने वाला सोडा, मीठा सोडा। तो पैन रख देंगे हम गैस पर, मोटे तले का हम बर्तन लेंगे, आप कोई भी बर्तन ले सकते हैं पर हो वो मोटे तले का। तो एक कटोरी हम इसमें डाल देंगे चीनी। गैस हमने अभी ऑन नहीं की है, गैस ऑफ है, तो इसमें हम डाल देंगे पानी। पानी हमें इतना लेना है जिससे कि जो चीनी है वो अच्छे से डूब जाए, ज़्यादा पानी नहीं लेंगे, सिर्फ इतनी लेनी है जो चीनी है वो अच्छे से डूब जाए। तो अब हम कर देंगे गैस को चालू, और ये जो पताशे हैं ये जल्दी बनकर रेडी हो जाएंगे। आपको सिर्फ 20 मिनट लगेंगे इसको पूरे रेडी होने में चाशनी के साथ। तो यहाँ पर जो है हम इसको लगातार चलाते रहेंगे। मोटे तले का हमें बर्तन इसलिए लेना है जिससे कि जो हम चाशनी बनाएंगे वो चिपके ना। अगर हम पतले तले का जो बर्तन लेंगे तो उसमें चाशनी जो है चिपक सकती है, तो इसलिए हम मोटे तले का बर्तन लेंगे और इसको लगातार चलाते रहेंगे। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए। लास्ट तक वीडियो को ज़रूर देखना, आपको बहुत अच्छी लगेगी, पताशे बने हुए भी बहुत अच्छे लगेंगे। तो इसको हम लगातार चलाते रहेंगे। आप देख सकते हैं बढ़िया तरीके से इसमें बॉयल आ चुका है, जो चीनी है वो अच्छे से मेल्ट होने लगी है। तो इसको हम लगातार चलाते रहेंगे। अभी हमने मीडियम फ्लेम ही रखी है, ना ही हमें स्लो फ्लेम करनी है ना ही हाई फ्लेम करनी है। अगर आपके पास पतले तले का बर्तन है तो आप बिल्कुल स्लो फ्लेम पर इसको पका सकते हैं। तो इसको हमें चाशनी बनानी है, एक तार या दो तार की नहीं, हमें अच्छे से थिक चाशनी बनानी है। तो आप देख सकते हैं जो चाशनी है वो अच्छे से थिक होने लगी है, धीरे धीरे साइड में चिपकने लगी है। तो इसको अभी हम चेक करेंगे, आपको तरीका बताऊंगी किस तरीके से आप इसको चेक कर सकते हैं। देख सकते हैं हल्की हल्की अभी गाढ़ी होने लगी है। तो थोड़ा सा इसमें बॉयल और आने देंगे अभी लगातार चलाते हुए। तो इसको हम लगातार चलाते रहेंगे, चारों तरफ से साइड करते रहेंगे, उसको चलाते रहेंगे। तो इसमें इसको अब हम चेक कर लेते हैं। तो चेक करने के लिए हम नॉर्मल पानी ले लेंगे कटोरी में, उसमें हम थोड़ी सी चाशनी डालकर देखेंगे। तो देखिए इस तरीके से हम चाशनी लेंगे और पानी में डालकर देखेंगे। तो आप देख सकते हैं नीचे जाकर चिपक चुकी है और इसको अब हम निकाल कर देखेंगे। तो इस तरीके से जो है हमारी चाशनी रेडी हो चुकी है। तो ये सबसे बढ़िया तरीका है, चाशनी जो है वो रेडी है। हमें थिक चाशनी चाहिए, वो बिल्कुल रेडी हो चुकी है। तो अभी जो है ना हम चाशनी को थोड़ा सा एक मिनट के लिए और मिक्स कर लेंगे, जिससे कि जो चाशनी हो थोड़ी सी और थिक हो सके। तो देखिए बढ़िया सी हमारी जो चाशनी हो थिक हो चुकी है। अब आप देख सकते हैं कितनी थिक आ रही है निकल के। तो अब हम कर देंगे गैस को ऑफ। तो अब हम इसमें डालेंगे मीठा सोडा, और उससे पहले हमें एक बर्तन पर अच्छे से घी स्प्रेड कर लेना है जिस पे हमें पताशे बनाने हैं। तो गैस ऑफ हो चुकी है। अब इसमें हम डाल देंगे मीठा सोडा, खाने वाला सोडा लिया है, आप इसमें इनो भी डाल सकते हैं। अब अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे।
अब देखिए मैं आपको दिखाती हूँ कि इसमें हमें क्या गलती नहीं करनी। देखिए अब इसमें बहुत ज़्यादा झाग है और मैंने इसको डालना शुरू कर दिया है। अगर आप इस तरीके से इसको डालेंगे, ज़्यादा झाग के साथ ये जो है पताशे वो फ्लैट बनेंगे। हमें अच्छे से फूले फूले से पताशे चाहिए तो उसके लिए थोड़ी सी झाग कम हो जाए बर्तन में, उसी के बाद हम इसको डालेंगे। पर सारा प्रोसेस जो है वो फटाफट करना है। तो देखिए हमने इसको डाल दिया और ये आप देख सकते हैं बिल्कुल फ्लैट बनने लगे हैं। तो हमें इस तरीके से बिल्कुल भी नहीं करना है। अब और मैं आपको दिखा देती हूँ। यहाँ पर मैंने सभी को रेडी कर लिया है और ये देखिए ये लास्ट में जाकर थिक होने लगी है। अगर इस तरीके से थिक हो जाती है इसमें आप थोड़ा सा पानी डालकर फिर से इसको बॉईल करके पताशे बना सकते हैं। तो देखिए दो तरीके के पताशे बनाए हैं हमने। एक ये वाले जो हैं ये फूले फूले से बने हैं, क्योंकि जब बर्तन में थोड़े से झाग कम हो गए थे उसके बाद हमने इनको बनाए हैं, इसलिए फूले फूले से बने हैं। देखिए कितना बढ़िया बने ना, फूले फूले से बिल्कुल। जो ठंडे हो चुके हैं वो निकल रहे हैं आराम से, जो भी गर्म है वो नहीं निकल रहे हैं। इनको सिर्फ ठंडा होने में दो मिनट लगते हैं, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। और टोटल इनको बनाने में बीस से पच्चीस मिनट लगते हैं, ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है। तो देखिए ये है वो फ्लैट वाले, ये भी आराम से निकल रहे हैं। बने तो ये भी अच्छे हैं, बस ये है कि फूले नहीं हैं, क्योंकि जो है झाग ज़्यादा थे उसी टाइम हम इनको बनाना शुरू कर दिया था। तो ये गलती आप ना करें। अगर आपको फूले फूले बताशे चाहिए तो आप ये गलती बिल्कुल भी ना करें। जब झाग थोड़े कम हो जाए उसके बाद हम पताशे डालना शुरू करेंगे। पर सारा प्रोसेस जो है वो फटाफट करना है, हमें लगातार मिक्सचर को चलाते रहना है। ये बिल्कुल स्टार्टिंग वाले हैं, देखिए बने तो ये भी अच्छे हैं बिल्कुल, बस ये फ्लैट हो गए हैं। देखिए बढ़िया तरीके से टूट भी रहे हैं। बस इसमें क्या है कि ये फ्लैट है, फूले फूले नहीं है। ये है हमारा फूला फूला पताशा। तो बहुत ही टेस्टी है और बहुत ही जल्दी बनकर झटपट से तैयार है हमारे पताशे। तो देखिए कितना अच्छा लग रहा है ना पताशे, बिल्कुल घर पर बने बने हैं, बिल्कुल बहुत ही टेस्टी और बाहर जैसे टेस्ट है। तो आप देख सकते हैं कितने बढ़िया हमारे पताशे बने हैं। तो आपको तोड़ के दिखा दूँ। तो देखिए कितने बढ़िया लग रहे हैं तोड़ने के बाद भी, जाली जाली सी दिख रही है अंदर से, जैसे कि मार्केट से पताशे लाते हैं उनके जैसी। तो ये बिल्कुल टेस्टी और फटाफट से बन जाने वाले पताशे हैं। आप इनको कंटेनर में भी भर कर रख सकते हैं। तो हमारे जो पताशे हैं रेडी हैं, इनको मैंने बनाया है प्रसाद के लिए। तो आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी ज़रूर बताइए। तो मैंने इनको भर दिया है कंटेनर में, देख सकते हैं कंटेनर में हमने भर दिया है, स्टोर कर कर रख देंगे इसको। तो आपको वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताइए। तो खबर मुझे कर बाय बाय।